अगर आप सब्सक्राइब करता हूं कि आप सब्सक्राइब के बारे में कि हम लोग बोडी में क्या-क्या सिस्टम को पढ़ते हैं क्या-क्या-क्या जरूरी होता हम लोग को अगरे मेडिकर सब्सक्राइब करना हो यह किसी प्राइब करना हूं उसे हम बोडी को पर होना चाहिए कि बोडी में कौन सा पार्ट कौन सा क्या बना हुआ है कैसे कौन वर्ग कर रहा है नहीं कर रहा है तो anatomy and physiology डौनों पार हम discuss करेंगे anatomy क्या है कि it is the study of the body organs structure यह रिखाइब का जो organs होता स् Romans weight in on your dog and physiology क्या है यह बोडी के organs का function study of the body organ function यानि हमारे बोडी का जो ओर्गन है इसके फंक्शन के बारे मुम्लूब फिजरोजीम पढ़ेंगे तो एनाटमी में पढ़ेंगे अम लोग फुरा सिस्टम के बारे में से अनाटमीकल सिस्टम बोलते हैं तो हमारा बोडी जो बना हुआ है ये बहुत सोरे सेल से बना हुआ है अब बहुत संद्धा मिलेग तो एक आरगाओ योन सिस्टम इंवायरमेंट में होता है इसेर्प अका चेया बनता है तो त्येसे तीस्पे बना और और ऑडिनकी बानगे ऑड़ान प्रमसेल फादर का और इस फर्मसेल फादर का दोनों को मिलने से क्या बन गया एक फटलाइसन का प्रोशच के दोवां जाइगोट बना और उस जाइगोट तो दो से चार आठ ड़स बढ़ते-बढ़ते पुरा सेल का गुरूप बने गया जो टीशू का लाया अब बहुत सब आपका अर्गन मिले चुसे माले जाए कि एर्ग आपका माउथ हो गया, टंग होगयी अफारिंग्स हो गया, आपका पुरा इसोफेक्रस हो गया, स्टोमाक हो गया, लीवर, घॉर, गाल ब्लेडर, पंक्रियाज, इंटरस्टाइं, एक टम, अपैंडिक्स ये सारा जो औरग होग आपका अस्केलेटन सिस्टम अस्केलेटन सिष्टम In this system का अमत्रा हुता है कंकाल तंत्र वह सा सिष्टम जिसमें कि हम लोग अस्केलटन के बारे में पड़ते हैं जो आपको फिघर पर दिखाई पड़ रहा है और इस लिगमेंट, टेंडन, काटिलेज, ठीक है, यह सारा जो अस्ट्रक्टिर जो परजेंट होता है, वह स्केल्टन सिस्टम में होता है, यह बोडी के फ्रेमवर्क धाचा का देवार करता है, उसके बाद फिर हम लोग इसमें आगे मसल्स बगरा का अटेच्मेंट तरवाएंगे, तुछ यज़ो अस्किलिकन स κैर्टम इसमें लोilloị बोनंके बारे के बारे में पढ़ेंगे, अग्ला जो सिर्टम है, थि मास्कुलर सिर्टम, मास्किलर सिर्टम की क्या मां सपेशित अंत्र, इसमें हम भलोग मसल्स के बारे में पढ़ेंगे, कौन सा मसल्स का आप होता है नहीं होता है क्या किस मसल्स का फंक्षन है इस यह मस्पा सिस्टेम में हम लोग पड़तेसे हैं तिसना नमबर हो गया आपकाJa animated हम सप секर शिस्टम तो कर रहा है किस जगा पर होटा ह ją हम क्या काश सक्षय बनावी हो पढ़ेंगे और भास्प्लर यानि कि भेन यानि कि आर्टरी या भेन ठीक है उसमें पढ़ेंगे अम लोग ब्लड सप्लाई कहा सकना जाता है तो काडियो अश्ट्र सिस्टेम अम लोग पढ़ेंगे हिर्दा यानि हर्ट और ब्लड बिसल्स की बारे में किया आपका ब्रोंकाई ब्रोंकियोल अल्विलाई लारिंग्स नेल क्याविटीज इसमें रिस्पार्टर सिस्टम में कि वैसा सिस्टम इसमें कि सास लेने के काम में आये और गंस उस और गन का स्ट्रक्चर का मलोग रिस्पार्टर सिस्टम में पढ़ेंगे इसका मतलब कौन सा ओर्गेन कहां पर इस है कि लीबर है परिंग कि आज गाल ब्लड रहे है माउथ में टंग स्लाइबरी ग्लेंग्स और भी आपका अंदर में जाएंगे तो फाइरिंग्स मिलेगा फी इसो फेगे दो फीगर में आपको दिखाई पड़ रहा है यह सारा ओर्गेंस जो हो पर रहेंगे मिलोग खाना पीना खाने के बाद में और जो भी यूरीन बन्क्रा बनता है और कैसे बन्ता ह है इसका तो मतले में और मूद में परियंगं लोग कि रीप्रड़क्टिव सिस्टम कि यानि प्रजनन तंत्र वाइशा तंत्र इसमें कि हम लोग प्रजनन के बारे पढ़ते हैं यानि कि कैसे जीव एक दूसरे जीव से संपर्ख करने के बाद हुआ नए जीव को पाथी कराता हो इसमें आगे चल के दू भाव में बटेगा में रिकोर्टे सिस्टम अलग फिर म का अस्फरमेटिक कॉड्ड यह सारी जो ब्लेंड जो फेकल आपका मेल सिश्टम का और आपका नर्वस शिटम अरवा सिश्टम् का मतलब वो था तंतरीका तंतर यानि इस सिटम में पढ़ने के बारे में और नर्व के बारे में वो फिगर में आप देख रहे हैं तो ब्रेन में कौन सा और यान कहां से क्या वर्क करता नहीं करता है अन्हें सिस्टमें तो इम्स स्थाय। 的 मुस्टम अलब करstr Bennett यहाई। इन्डोग सब्साइबॹ दोख्री ग्लैंड रिया। और यह बहुत सा हाय को थलमत बहुत से रगले हमारा बोडी में है जो हर्मोन को सिक्लेट कराता हो उसको इंडोक्राइन सिस्टम के अंद्र गातर पढ़ेंगे बोग आगे दासमा नम्मर में आपका लिम्पैटिक सिस्टम वाइसा सिस्टम इसमें की कोई बोडी का और यांस इम्म्यून सिस्टम के बारे में और बोडी में पुटा-फूटा सेल हो पोर्फ्यम विटामीच बच्ट का सेल रिसी नहीं कर पा रहा हो उसको फिर से हुआ हमारी ब्लड सब्सक्राइब लेका था हूँ सिस्टम को लिम्प दिक बरेम करें लिए सुस्टम यह से कि ओगे आपका इंठ ऍसक्रार में रिल्ड कि अ्पा हो जो जोat बोड़ी पार से क्शेषल अरका हियर नेल स्की इसह को पढंगे प 56hen नाखून और इसकी यहां हरे क्लिंग्य इस की का चा इस तर शारी खेया कृम आपक पढईंगे इ तरह से पुरा बोडी में इतना भी ओर गैंस है यह सब हम किसी ओर इंप इसी सिस्टम के माध्यां से पूरे बोडी और इंसको पार पाते हैं अगर आज बढेंगे अगर हम फुटेबल तरीके से पढ़एंगे इस तरह से तो हम बढ़ सकते हैं यसे कि आगर आपको शुटेबल तरीके से सिस्टमाटिक परीके से पढ़ना पढ़ेगा अब जाके वो कहीं आप पॉइसे आप लूब अर्च चिप माने के लिए तक तर दिक्क् ड्र अर्न मसल बोलता है मु असी लई एक डो टीन जार पांचे साथ आग़नोध इस दीप रिख टिश्टम आपको रिख अर्पूर साथ चुस्टम एपो अर्पूर स्टम आपको स्टम यह फॉर युट्री श्टम इसको एस्टेट इसर भी आपका अस्टेटन श्टम तो इस तरह से ट्रीक पर भी आप जो है इस अनाटमी के पुरा सिस्टम सिस्टम को आप पड़ सकते हैं आपको जन्कारी समझ माई होगी और भी कोई तरह का दिक्कत हो कुछ कोश्चन पूसर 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 जाते हैं तो आप मेरे कॉमेंट बॉक्स में लिखके भीजिए और अच्छा लगा तो लाइक करें लाइक करने से तो अप्रेसियेशन बनता है तो आपका दिन सुबह मंगल में बहुत वह दन्यवाद